रणिंग करवाते हैं, गोला भी फिक वाथे हैं, अब पीछे जो पूल देख रहे हैं, अग्रिजो के दोरा बनाया गया है, कब बनाया है, क्या लगता है, इस पर निकल जाएगा? अफ़ास सागतम मैं हूँ गातम, और सागत है आप सभी का मेरे फास्ट ब्लॉग पर, और मैं देखिए अभी कहा हूँ, एक नदी है, अम मालम है तरे बाप कोमा से का चल, और नदी में जो पानी अभी सूप गई है, और वहाँ पर हूँ, और मेरे पीछे देखिए कितना सुन्दर, औ गंडक नदी के बीच में मैं खड़ा हूँ, पानी नहीं है, इसी काल में खड़ा हूँ, और पीछे बहुत इक सुन्दर संसेट हो रहा है, अदबूत नदारा है, और हलकी हलकी जो भागवा में जो रंग है न, जबरदस्ट लग रहा है, कुछ द्रिश में दिखाता हूँ यह कुछ द्रिश है जो तर्बूज, खर्बूज की खेती भी यहाँ पर होती है जब पानी सोकता है, और कुछ लड़के यहाँ पर दोड़ लगाते हैं, आर्मी वगारा की ट्रेनिंग करते हैं, और वहाँ पर ट्रेनिंग करवाने वाले भी लोग है, और पीछे की तरब यहां पर कितना सुन्दर अध्भुत यहां पर घाट का निर्मान किया गया अभी समय लगवग 5 बजरा है और देखे कितना सुन्दर और जबरदस्त नजारा है और इस ब्लॉग के माध्यम से आप देख रहे हैं यह वही अस्थान है जहां सोनपूर जो की एशिया का सबसे ब बड़े भाई तुले है वैभाव जी वैभाव जी स्वागत है आपका इस ब्लॉग में और बताई आप क्या करवाते हैं यहां पर मैं फिजिकल ट्रेनिंग करवाता हूं अच्छा बिहार पुलिस आर्मी बिए सेफ और कब से करवा रहे हैं पिछले एत साल से और कितने अब भी सवापी करवाते हैं क्या क्या करवाते फिजिकल ट्रेंग में रुणिंग कर दोद़ा है इस आपी के बटावाते हैं कहां से किस फिडाएं महिला भी तभी इंसे कैसे जूड़ सकते हैं आप से कैसे को सकता है हम से जुड़ने के लिए सबसे पहले तो एक BNS फिजिकल ट्रेनिंग सेंटर से हूँ है अच्छा और हमारी संस्था का नाम BNS सिच्छन संस्थान है जिसकी ऑफिस A&M ट्रेनिंग स्कूल से सामने और यहां पर भी आपका नाम क्या हुआ है बड़ा सबस्था कुछ की त्यारी को भी करते हैं क्या लगता इस बर निकल जाए अच्छा सर की ट्रेनिंग के विश्च्छते करते हैं अच्छा तो यह कुछ इस प्रकार से है जो नंबर फ्लाइश हो रहा है उनसे आप जूड सकते हैं और यह नजारा मुझे बताएगा नमामी गंग घाट का जो कि मैं आपको बता दू बिहार में ऐसा नहीं है और इवेन मैं बनारस की केंपेरिजन में बोलू तो उससे भी मुझे अच्छा लगता है कारण यह है कि इधर भी घाट है और सीडी करन इसका किया गया है पीछे घूम जाता है और इधर पीछे है हाजीपुर जिसे आप से नाम जाते है राम जुरा जहां पर राम जी करन रस दान गए तो वहां पर दोनों तरफ सीडिया बनाई गई है और ये होनी जा रहे हैं और इस नदी पर पांच पूल बना है हुए यह भी अपने आप में अनुखा है मुझे बताइए ज्यादा लंबा ब्लोग हो गया लगता है फिर भी कोई नहीं अपना अनुभा मुझे बताइए कैसा लगा ब्लोग अगर देखे प्यार दीजेगा तो जाज़त जाहिए जाहिए